नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। दिल्ली के चीफ मिनिस्टर arvindkejriwal, इनकी मुसीबत बढ़ गई है क्योंकि ये जो अपनी अय्याशी के लिए दिल्ली की जनता के पैसे से शीश महल बनाया था, उसकी जांच शुरू हो गई है। सात सात अधिकारियों को नोटिस भेजा गया है और उनसे जवाब तलब किया गया है। मतलब ये कि चोरी पकड़ी गई, जांच की शुरुआत हो गई और जैसे ही इन सात लोगों के जवाब आएंगे उसके बाद एलजी ये फैसला करेंगे कि क्या इस जांच को cbi के सुपुर्द किया जाए या नहीं किया जाए। और मैं आपको बता दूं कि अगर cbi की जांच इसमें होती है तो स्वयं केजरीवाल और उनकी पत्नी इस पूरे केस में, इस शीश महल घोटाले में आरोपी बन जाएंगे, क्योंकि फाइलों पे न सिर्फ मिस्टर arvindkejriwal बल्कि मैडम सीएम का भी नाम है। और किस तरीके से ये झूठ को छिपाने में लगे हुए थे, किस तरीके से जनता को ये बेवकूफ बनाने में लगे हुए थे, उसका खुलासा vigilance department की तरफ से हो गया है। क्या खबर आई है, जरा इसे सुनिए। The Directorate of Vigilance has issued show cause notices to Public Works Department PWD officials in connection with the alleged expenditure on Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal's residence case. An official statement said, the notice has been issued by the Directorate of Vigilance to 7 PWD officials. The PWD officers have been given 15 days time to respond to the notice, the statement read. Notably, this comes after the allegation that Delhi CM arvindkejriwal has wrongfully spent rupees 45 crore on the renovation of his official residence. सात अधिकारियों को और 15 दिन का वक्त दिया गया है। किस चीज के लिए कि जरा सा एक्सप्लेन करो, उसकी डिटेल में दूंगा कि क्या-क्या गड़बड़ियां हुई हैं। लेकिन ये जो अधिकारियों को जो समन दिया गया है, नोटिस भेजा गया है कि आप जवाब दें कि किस तरीके से कानून की धज्जियां उड़ा के आपने 9-9 लाख रुपए के पर्दे लगा दिए, 4.5 लाख रुपए का आपने कमोड लगा दिया, स्विमिंग पूल बनवा दी, पेड़ कटवा दिए, पुराने मकान को हटा के नया मकान बना दिया।
ये जो गड़बड़ियां हुई है, जो पैसे अलग-अलग फेजेस में कि 10 लाख रुपए से कम का बजट बने, नया मकान बनना था तो आप ओपन टेंडर में जा सकते थे। कई सारे सवाल इन अधिकारियों को देना है। अब ये अधिकारी क्या करेंगे? जेल जाएंगे, अपनी नौकरी गंवाएंगे, या फिर बताएंगे कि हम तो आदेश का पालन कर रहे थे। ये ब्यूरोक्रेट्स की प्रजाति अलग होती है। नौकरी बचाने के चक्कर में वो सबसे पहले उसका नाम लेते हैं जिनके यहां से आदेश आया था, जिनके दबाव में। आप देखिए शराब घोटाले में क्या हुआ। ये सारे इन्वेस्टिगेशंस को बाकायदा गाइड करने वाला शख्स कौन है? तो मालूम चल रहा है कि जो उस दौरान शराब के डिपार्टमेंट में, जो एक्साइज डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी था, जो उसका चीफ था, वही सबसे पहले आके खड़ा हो गया कि my lord हमने तो कुछ नहीं किया, फाइल केजरीवाल ने दिया था, यहां से ये आया, वहां से वो आया, और उसके बाद सीबीआई जांच पे जुट गई। अब ये 7 अधिकारी यही arvindkejriwal की राजनीति का कब्र खोदेंगे, क्योंकि वही बताएंगे कि कैसे जब पूरा देश कोरोना की महामारी में परेशान था, सब कुछ बंद था, और arvindkejriwal अपनी अय्याशी को पूरा करने के लिए 7 स्टार स्टाइल के होटल के जैसा अपना आवास बनवा रहा था। वियतनाम से आएगा मार्बल, ये कहां की अय्याशी है, इस सारी पोल पट्टी खुलेगी। लेकिन सवाल यह है कि इन 7 अधिकारियों को क्यों सम नोटिस भेजा गया है? क्योंकि कागजों पे तो केजरीवाल बड़ा धूर्त है। मैं बार-बार कहता हूं कि हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है, सरकारी अधिकारी रहा है, कागज पे ये बहुत ही पुख्ता काम करता है। जब ये शिकायत आई, एलजी ने vigilance department को कहा कि जरा पता लगाओ किन आरोपों में कितनी सच्चाई है, तो प्राइमा फेसी vigilance department ने कहा कि गड़बड़ी तो हुई है। तो पीडब्ल्यूडी से पूछा गया कि भाई क्या है, तो फाइलों में क्या लिखा PWD department ने, क्या खबर आई उससे कि दिल्ली सरकार के पब्लिक वर्क्स department पीडब्ल्यूडी ने कहा था कि बंगले को तोड़कर उस परिसर में नया बंगला बनाया जाना चाहिए। पीडब्ल्यूडी ने कहा कि बंगला 1942-43 के दौरान बना था, इसे बने 80 साल हो गए हैं, इसलिए इसके ऊपर नई मंजिल बनाना सही नहीं होगा। पीडब्ल्यूडी ने कहा कि उस परिसर में नया बंगला बनना चाहिए।
उसके पूरा बनने के बाद केजरीवाल उसमें शिफ्ट हो जाएंगे और पुराने बंगले को गिरा दिया जाएगा। इस सलाह के आधार पर ही वहां नया बंगला बनाया गया। ठीक है, अच्छी बात है, बंगला पुराना हो गया तो उसको डिमोलिश करके नया बना लिया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। भाई चीफ मिनिस्टर है, अच्छा घर होना चाहिए। ये तो पैथोलॉजिकल लायर है, ये तो चोंचलेबाजी में इतना एक्सपर्ट है कि पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए कहता मैं नया बंगला नहीं लूंगा, मैं बंगला ही नहीं लूंगा, मैं तो आम आदमी की तरह रहूंगा। लेकिन पुराने बंगले को अगर आप तोड़ रहे हो तो क्या मास्टर प्लान का की अवहेलना हुई है? यह अधिकार किसने दे दिया? अब नया बिल्डिंग ही बनाना था और ये जो कागजों में केजरीवाल जो ने जो खेल किया है, किसने कहा कि भाई हमको पहले रेनोवेशन करवा दो, कुछ मरम्मत करना है, तो ये सारी चीजें हुई। तो सवाल ये है कि पीडब्ल्यूडी ने तो कह दिया कि नया बंगला बनना चाहिए, तो ये अधिकारी तो फंस जाएंगे, इनकी जान जाएगी, गिरफ्तार हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि उसके साथ तो फिर आपको नए बंगले की परमिशन की आवश्यकता होगी। इसलिए नोटिस में क्या कहा गया है, नोटिस में जो कहा गया है, नोटिस के मुताबिक सीएम केजरीवाल के बंगले के पुराने ढांचे को बिना सर्वे रिपोर्ट के ढा दिया गया। पीडब्ल्यूडी ने नए भवन के निर्माण के लिए किसी भवन योजना की मंजूरी भी नहीं ली थी। मुख्यमंत्री के घर का निर्माण उनके अधिकारों का उल्लंघन करके किया गया है। उनका घर मंत्रालय द्वारा जारी दिशा निर्देशों के तहत तय पैरामीटर से बहुत बड़ा है। नोटिस में कहा गया, पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों ने विभाग की फाइल में दर्ज किया है कि मुख्यमंत्री की आवश्यकता अनुसार आंतरिक हिस्से की रूपरेखा में बदलाव किए गए, जिसके परिणाम स्वरूप कुल किए गए काम और स्वीकृति राशि में अंतर हुआ। इन सभी आरोपों का विस्तार से जवाब देने के लिए पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों को पंद्रह दिनों का समय दिया गया है। पहली चीज क्या है कि तुमने ढा दिया, किस आधार पर ढाया, उसकी कुछ प्रक्रिया है, सर्वे रिपोर्ट होगी कि अब मरम्मत करने लायक नहीं है। 1942-43 के दौरान बने गए दिल्ली के लुटियन और सिविल लाइन जोन में सैकड़ों मकान हैं, क्या वो रहने लायक नहीं है? तो आपको ये जवाब देना होगा कि भाई कोई सर्वे आपने किया, कैसे ही मन आया आपने बुलडोजर चला दिया। दूसरी चीज कि वहां नया मकान बनेगा, इसका परमिशन कहां है? घर की खेती है, बपौती है तुम्हारी, तो पीडब्ल्यूडी के अधिकारी कर मैंने मुख्यमंत्री की इच्छा अनुसार गए। मुख्यमंत्री इच्छा थोड़ी चलती है, कानून के हिसाब से कानून का राज है, इच्छा का राज नहीं होता। और सबसे बड़ा सवाल, मकान अगर आपने बनाया उसका परमिशन कहां है, किसके कहने पे बनाया? और नया मकान बनाना था तो ये जो 45 करोड़ रुपए जो खर्च हुए वो किस हिसाब से लिए गए? आपको दिखाता हूं मैं, एक तस्वीर देखिए कि जो 6 किस्तों में खर्च किया गया पैसा कैसे है। इंटीरियर डेकोरेशन 11 करोड़ 30 लाख रुपए, मतलब नए मकान नहीं बनना, पुराने मकान में ही इंटीरियर डेकोरेशन करना है, पैसा उस नाम से तुमने लिए। और वहां क्या हो रहा था, नया मकान बन रहा है। ये पब्लिक को आप भाषण देकर के बेवकूफ तो बना लेते हो, ये जांच के अधिकारियों को कैसे बेवकूफ बनाओगे? परमिशन ही नहीं है। फिर आपने खर्च किया स्टोन मार्बल फ्लोरिंग 6 करोड़ रुपए, मतलब कानून के आंखों में धूल झोंकने के लिए आपने कहा पुराने घर में ही मार्बल लग रहा है, वियतनाम से मार्बल आएगा। काम क्या कर रहे थे तो वहां शीश महल बन रहा था। फायर फाइटिंग सिस्टम 2.5 करोड़ रुपए, किस चीज के लिए? पुराने घर के लिए या नए घर के लिए? फाइलों में पुराना घर लग रहा है नए घर में। फिर आपने खर्च किए इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स 2 करोड़ 85 लाख रुपए खर्च कर दिया आपने। सब कुछ रिमोट, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी होती कि इच्छा अनुसार केजरीवाल कहते कि भाई धीमा हो जाओ तो वो धीमा हो जाए, कोई एआई टेक्नोलॉजी का कोई सिस्टम होता तो वो भी लगा ले तो 15-20 करोड़ रुपया उसमें भी बहा दिया होता। तो ये किसके लिए? नए मकान के लिए। परमिशन कहां नहीं है, खर्च कर दिया आपने। इंटीरियर कंसल्टेंसी 1 करोड़ रुपए आपने कंसल्टेंट को दे दिया। किचन अप्लायंस, ये कप प्लेट खरीदने के लिए 1 करोड़ 10 लाख, वाह। फिर आपने जो है वार्डरोब, जहां इनका कपड़ा रहेगा, अलमीरा वगैरह बनाने के लिए आपने 1 करोड़ 41 लाख रुपए खर्च कर दिए। ये सारा खर्च जो आप कर रहे हो, कहां लिखा हुआ है कि नए मकान के लिए है? और ये जो मलबा हटा, ये जो डिस्ट्रक्शन किया गया, उसका भी कोई डिटेल नहीं है।
तो ये जांच में सारी बातें आएगी पंद्रह दिन के अंदर। ये सात के सात अधिकारी वो सारे राज खोलने जा रहे हैं, जिसके तहत इस देश की जनता को मालूम चलेगा कि ये दिल्ली का चीफ मिनिस्टर कितना बड़ा मक्कार, कितना बड़ा झूठा और किस तरीके से इसके लोगों ने पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए चिकना चुपड़ा चेहरा लेकर के झूठ बोलने की कला में निपुण ये आते हैं, बदतमीज की तरह बोलते हैं कि तीन तीन बार घर गिर रहा था, वो रहने लायक नहीं था। अरे भाई शिफ्ट कर गए होते, घर टूट के गिर रहा, लेकिन केजरीवाल अपने पिताजी माताजी के साथ, परिवार के साथ उसी घर में रुका हुआ है, इंतजार कर रहा है नया मकान बन जाए। तो वो जो वीडियो बना करके आपने पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए भेजा, इतना तो कितने झूठ बोलने वाले, तो जो कहते हैं कि बिल्कुल ही दूषित मानसिकता का व्यक्ति ही इस तरह का पब्लिक स्फीयर में झूठ बोल सकता है। खैर, झूठ सच क्या है अब ये सात अधिकारी बताएंगे कि मैडम केजरीवाल का रोल क्या था, केजरीवाल का रोल क्या था, और उस वक्त के पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो इसमें तिहाड़ जेल में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं, वहां मसाज करवा रहे थे कुछ दिन पहले तक, उनका रोल क्या है, ये सब जांच से मालूम चलेगा। और ऐसा लग रहा है कि यहां फिर से सीबीआई दस्तक देगी और केजरीवाल इस मसले में बच के नहीं निकल पाएंगे। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।